दोस्तो यहां पर एक भावी जी होती हैं जो बालकनी में अपने कपड़े शुखा रही होती हैं सुभए का समय होता है बच्चे सड़क पर खेल रहे थे और रहागी सड़क से गुजर रहे होते हैं और इने बिल्कुल भी वरोसा नहीं होता है कि कैसे कोई इनके गर में आकर इनके साथ कुछ जबरदस्ती कर सकता है बिना डर बिना खौब के यह भावी जी यहां पर अपने कपड़े सुका रही होती हैं तब ही यहां पर एक अंजाने आदमी के एंट्री होती है दोस्तो यहां पर यह अंजान बेकती इदर उदर देख के और मौका का फायदा उठा कर इन भावी जी के पास आने की सोचता है दोस्तो ये अंजान बेकती धीरे धीरे इन भावी के पास जाता है और इदर उतर देखते हुए जबर्जस्ती करने लगता है भावी जी जब तक समझ पाती तब तक यह इनको पीछे से पकड़ लेता है दोस्तो भावी जी के साथ आगे क्या हुआ आए देखते हैं झाल झाल